हेलो स्टूडेंट, मैं Rahul Sharma, Rahul study centre में आपका स्वागत करता हूँ। आज आपकी विदेशी व्यापार की चौथी क्लास है। कल मैंने आपको कराया था विदेशी व्यापार के लाभ, तो मैंने आपको तीन लाभ करा दिए थे। आज विदेशी व्यापार का चौथा लाभ है प्राकृतिक संकटों का निवारण संभव। विदेशी व्यापार से प्राकृतिक संकटों का निवारण भी किया जा सकता है। जैसा लिखा हुआ है, प्रत्येक देश में समय समय पर अकाल, बाढ़, युद्ध, महामारी, सूखा आदि अनेक प्राकृतिक संकट आया करते हैं। ऐसे समय में विदेशी व्यापार द्वारा उनका निवारण हो सकता है। एग्जाम्पल के लिए समझते हैं, जैसे बांग्लादेश को युद्ध में भारत द्वारा सहायता प्रदान करना। जब बांग्लादेश का युद्ध हुआ था, विदेशी व्यापार में से यह किया जा सकता है, अगर किसी देश को ज़रूरत है तो उसकी सहायता की जा सकती है। जैसे अभी कुछ दिन पहले पाकिस्तान में बाढ़ आई थी, उसमें भारत ने उसके लिए मदद किया था। भारत में अन्न की समस्या का निवारण रूस, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया आदि से गेहूँ आयात करके करना, ये प्राकृतिक संकटों का निवारण संभव विदेशी व्यापार से ही किया जा सकता है। उद्योग धंधों का विकास, विदेशी व्यापार से उद्योग और धंधों का विकास होता है। जैसा लिखा हुआ है, विदेशी व्यापार से आवश्यक कच्चे माल, मशीनों तथा तकनीकी सहायता प्राप्त करके देश में उद्योग धंधों का विकास आसानी से किया जा सकता है। हमारे देश में अनेक उद्योग धंधों को विदेशों से कच्चे माल एवं मशीन यंत्रों को आयात करके तथा तकनीकी योग्यता रखने वाले व्यक्तियों के देश में बुलाकर किया गया है। विदेशी व्यापार का तीसरा लाभ है एकाधिकार की समाप्ति। विदेशी व्यापार से किसी देश में एका एकाधिकार की स्थिति उत्पन्न नहीं होती है, वो ख़त्म हो जाती है। विदेशी व्यापार का सातवां लाभ है वैज्ञानिक उन्नति होना। विदेशी व्यापार से वैज्ञानिक उन्नति भी होती है, क्योंकि प्रत्येक देश में अपने द्वारा उत्पादित वस्तुओं की लागत को कम करने के लिए नवीन खोजों पर बहुत बल दिया जाता है। आठवां व अंतिम विदेशी व्यापार का लाभ है बेरोजगारी कम होना। विदेशी व्यापार से बेरोजगारी कम हो जाती है। विदेशी व्यापार से देश में बेरोजगारी कम हो जाती है, क्योंकि दोनों देशों में विभिन्न प्रकार के उद्योग धंधे स्थापित किए जाते हैं, जिससे व्यक्ति को काम मिलता है और बेरोजगारी में कमी आती है।